हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ दोस्तों, बिना आधार सेंटर गए, बिना अपॉइंटमेंट बुक किए आप लोग कैसे अपना दूसरा नंबर को आधार कार्ड में जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को यही बताने वाली हूँ कैसे जोड़ना है, कैसे आप अपना पहले वाले नंबर को हटा के दूसरे वाले नंबर को कैसे जोड़ेंगे, सब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों आधार कार्ड में दूसरा मोबाइल नंबर जोड़ने के लिए सबसे पहले आप लोग को यह पता कर लेना होगा कि आपका आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर पहले से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो पहले सबसे पहले इसको जानने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। सर्च बॉक्स में एस एस यू पी लिख कर सर्च कर दीजिएगा। फर्स्ट वाले लिंक पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग इस लिंक पे क्लिक कर देते हैं तो दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाती है, जो कि कुछ इस तरह के इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे welcome to my Aadhaar card, यहाँ पे ऑफिशियल पोर्टल खुल गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे में चेक आधार वैलिडिटी पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे दोस्तों आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं, आपके सामने यहाँ पे आपसे दोस्तों मांगेगा आधार नंबर, जो आपका आधार नंबर यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। कैप्चर कोड को नीचे वाले बॉक्स में लिख दीजिएगा और सिंपली प्रोसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे दोस्तों मैंने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने यहाँ पे मेरा आधार नंबर देखने को मिल जा रहा है। आधार नंबर में कितना उम्र है वो सभी आप देख सकते हैं, मेल फीमेल, और आपका स्टेट क्या है, आपका मोबाइल नंबर कौन सा इसमें जुड़ा हुआ, आप ये सबसे पहले आपको मैं कह देती हूँ। सबसे पहले आपको ये देख लेना है कि आपके मोबाइल नंबर कौन सा इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को एक प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर में सर्च बॉक्स में लिखना पड़ेगा P P O S T post info, ठीक है। जैसे आप पोस्ट इन्फो लिख देते हैं और इस पर क्लिक कर देते हैं, आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन ओपन हो जाता है, जिसको दोस्तों आप लोग अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना है, ठीक है। इंस्टॉल करके ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे दोस्तों आप लोग ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे आपसे अलाउ मांगेगा तो अलाउ कर लेना है सब पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह के पेज ओपन हो जाती है, जहाँ दोस्तों आपको सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे दोस्तों आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं, आपके सामने यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाता है, जहाँ दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नाम को लिख देना है। आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है जहाँ रहते हैं उसको दीजिएगा, pin code, email address, email ID दीजिएगा, ठीक है, मोबाइल नंबर दीजिएगा और यहाँ पे I P B Aadhaar service को सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। सिलेक्ट सब कैटेगरी में आप लोग को सिलेक्ट करना है दोस्तों, Mobile email to Aadhaar linking update, ठीक है। तो आप लोगों को सिंपली इसी पर इसको सिलेक्ट कर लेना और सिंपली रिक्वेस्ट ओटीपी की ऑप्शन पे आप लोग को क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे देकर कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ सक्सेसफुली सबमिट हो गया, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ रिफ्रेश नंबर मिल जाएगा, ठीक है। रिफ्रेश नंबर को स्क्रीनशॉट करके और स्टेटस चेक करने के लिए ऊपर में जो click to track your request दिया है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं यहाँ पे आपको अपना रिफ्रेश नंबर को यहाँ पे लिख कर फेच के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। स्टेटस ओपन हो जाएगा, आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पेंडिंग देखने को मिल रहा है क्योंकि दोस्तों अभी तक ये मतलब कुछ ही एरिया में, कुछ ही स्टेट में सर्विस काम कर रहा है क्योंकि ये भी नया ही है, ठीक है। और दोस्तों अगर आपका सर्विस काम नहीं करता होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखा होगा this service is not available. या दोस्तों अगर आप लोग के स्टेट या मतलब एरिया में ये सर्विस काम करता होगा तो दोस्तों बहुत अच्छी बात है। और उसके बाद आप लोग को दो तीन दिन वेट करना होगा, आपके जो इंडिया पोस्ट पेमेंट की तरफ से आ, कुछ टीम जाएंगे और उसके बाद वहाँ पे जाके आपके एड्रेस पे जाएंगे और आपका मोबाइल नंबर से आधार कार्ड मतलब लिंक कर देंगे, ठीक है। और उनका चार्ज सिर्फ पचास रुपये लगेगा, आपको उनको पेमेंट कर देना है, ठीक है। दोस्तों एक बार आप लोग प्लीज़ एक बार इस तरह करके आप लोग ट्राई कीजिए, आपका मोबाइल नंबर लिंक हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों आप लोग को वीडियो कैसा लगा प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।